News eighteen India.
ये तस्वीरें भी आप देख रहे हैं, ये गुजरात से आ रही हैं, जहां पर अपना नामांकन Rajya sabha का दाखिल करने के लिए पहुंचे हैं jp nadda. देखिए, कल ही bjp की ओर से जब ये सूची जारी की गई तो उसमें नाम सामने आया कि jp nadda समेत कुछ और नाम जो गुजरात से अपना Rajya sabha का जो है पर्चा दाखिल करने जा रहे हैं। ये तीसरा टर्म होगा जब वो आपको दिखाई देंगे संसद में और तीसरी बार आपको Rajya sabha में वो दिखाई देंगे। इससे पहले दो हज़ार चौदह से दो हज़ार उन्नीस में वो पहला टर्म जब था मोदी सरकार का, उसमें बतौर स्वास्थ्य मंत्री भी रहे। यूं तो देखिए, आपको मैं अगर पूरी समझाऊं jp nadda के बारे में तो जन्मभूमि उनकी बिहार रही, कर्मभूमि उनकी हिमाचल रही और अब वो गुजरात का रुख कर रहे हैं। और जब वो अपना नामांकन दाखिल करने जा रहे हैं तो उनके साथ में आप मुख्यमंत्री भी देख सकते हैं, भूपेंद्र पटेल उनका आपके साथ में उनके साथ में नजर आएंगे। और क्योंकि पता है गुजरात में हमारे पास वो संख्या बल है, हम यहां से आसानी से जीत हासिल कर सकते हैं और शायद इसीलिए अब गुजरात को चुना गया सेफेस्ट सीट। वहां से jp nadda जो मौजूदा समय में bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और उनको जो है यहां से भेजा जा रहा है। लेकिन इस तस्वीर के साथ ही कांग्रेस के लिए बड़ी चिंता हो जाएगी, क्योंकि अब आगे का अगर आप देखते हैं अप्रैल दो हज़ार छब्बीस में यह पहली बार होगा जब कांग्रेस का Rajya sabha से जीरो प्रतिनिधित्व होगा गुजरात से। ये स्थिति गुजरात में कांग्रेस की अब हो चली है। लेकिन फिलहाल ये jp nadda की तस्वीरें आप देख रहे हैं जब वो अपना नामांकन दाखिल करने जा रहे हैं। और इस बार की सूची, पूरी सूची बड़ी दिलचस्प रही है। बीस से ज्यादा नए चेहरे Rajya sabha के इस बार bjp ने दिए हैं। तो सभी अब आकलन कर रहे हैं कि जो कुछ अहम चेहरे हैं क्या उन्हें लोकसभा में उतारा जाएगा। लेकिन उससे हटके ये तस्वीर बड़ी दिलचस्प है जब jp nadda, क्योंकि हिमाचल में हमने देखा रिजल्ट क्या आया कि वहां पर कांग्रेस की सरकार बनती है और इसीलिए वहां छोड़कर अब गुजरात को चुना गया जब वो गुजरात से अपना पर्चा दाखिल करने जा रहे हैं। ये तस्वीर उस वक्त की जब वो अपना पर्चा दाखिल करने जा रहे हैं और अब हाथ जोड़कर सभी को अपना अभिवादन भी दे रहे हैं। और इस वक्त इनके कंधों पर बड़ी अहम जिम्मेदारी है, क्योंकि इनको जिम्मेदारी जब दी गई तब हमने देखा कि बड़ी जीत भी दर्ज की bjp ने केंद्र में और उसके बाद में अब एक बार फिर से उनके कंधों पर बड़ी जिम्मेदारी और अपना Rajya sabha का पर्चा दाखिल करने जा रहे हैं गुजरात से। और बड़ी खबर आपको बता दें, स्वास्थ्य और बढ़ती उम्र का हवाला देकर रायबरेली से चुनाव ना लड़ पाने का जिक्र किया गया सोनिया गांधी की ओर से और रायबरेली के मतदाताओं के नाम उन्होंने एक पत्र लिखा। Rajya sabha में नामांकन से पहले सोनिया गांधी ने यह चिट्ठी लिखी है जिसमें उन्होंने लिखा कि स्वास्थ्य और बढ़ती उम्र की वजह से इस बार वो लोकसभा चुनाव नहीं लड़ पाएंगी। साथ ही उन्होंने रायबरेली के लोगों को अपना परिवार बताया और कहा कि रायबरेली से उनका परिवार पूरा होता है। साथ ही उन्होंने लिखा कि मुझे पता है कि आप भी हर मुश्किल में मुझे और मेरे परिवार को वैसे ही संभाल लेंगे जैसे अब तक संभालते आए हैं। इस आखिरी लाइन के बहुत मायने हैं।
कल सोनिया गांधी ने अपना Rajya sabha का पर्चा राजस्थान से दाखिल कर दिया। इसके बाद से ही अटकलें लगने लगी थी कि अगर सोनिया गांधी नहीं तो कौन रायबरेली से, क्योंकि रायबरेली कांग्रेस की परंपरागत सीट रही है, वहां से कांग्रेस लगातार जीत दर्ज करती रही है। दो हज़ार चार से सोनिया गांधी वहां से जीत हासिल करती रही और लोकसभा पहुंचती रही। लेकिन अब उन्होंने स्वास्थ्य का हवाला दिया कि बढ़ती उम्र।